गुड मॉर्निंग students आज हम करेंगे गुंजन Class 5 के पाठ 7 क्रिकेट का खेल के पाठ की Reading, कठिन शब्द और शब्द। तो सबसे पहले हम करते हैं इस पाठ की Reading. इस पाठ में क्रिकेट के खेल का इतिहास और उसके विषय में जानकारी दी गई है। क्रिकेट एक लोकप्रिय खेल तो है ही, साथ ही वह मनुष्य को बहुत कुछ सिखाता भी है। जो खिलाड़ी टीम के अनुशासन में रहकर आत्मविश्वास से खेलता है, वही सच्चा खिलाड़ी होता है। यस, तो अब हम करते हैं इस पाठ की Reading. भारत में क्रिकेट के खेल का आरंभ पिछली शताब्दी में हुआ। पिछले कुछ वर्षों से भारतीय क्रिकेट टीम की गिनती दुनिया की चोटी की टीमों में की जाने लगी है, मीन्स टॉप की टीमों में की जाने लगी है। यह खेल दो टीमों के बीच खेला जाता है और हर टीम में 11 खिलाड़ी होते हैं। क्रिकेट के ग्राउंड पर घास लगी होती है, ग्राउंड मीन्स मैदान पर। पहले मैदान तैयार करने के लिए कच्चे मैदान पर नारियल या पटसन की चटाई बिछाकर उस पर कीलें ठोक दी जाती थी, लेकिन अब घास के मैदान पर ही खेल होता है। क्रिकेट की सबसे प्रमुख चीजें हैं बल्ला और गेंद। किसी भी टीम में दो तरह के खिलाड़ी होते हैं, कुछ वे जो बल्लेबाजी अच्छी कर लेते हैं और कुछ वे जो गेंदबाजी करना जानते हैं। गेंदबाज दो प्रकार के होते हैं, जिन्हें फास्ट बॉलर और स्पिनर के नाम से जाना जाता है। प्रत्येक टीम का एक खिलाड़ी विकेट कीपिंग का मोर्चा संभालता है, मीन्स विकेट कीपिंग करता है। किन्हीं दो टीमों के बीच मैच आरंभ होने से पहले सिक्का उछालकर, कॉइन उछालकर टॉस किया जाता है। विजित टीम के कप्तान को, मीन्स जो टीम टॉस जीती है, उस टीम के कप्तान को बैटिंग या फील्डिंग चुनने का अवसर दिया जाता है। फील्डिंग करने वाली टीम के सभी खिलाड़ी मैदान में आते हैं, जबकि बैटिंग करने वाली टीम के केवल दो खिलाड़ी। यह खेल ओवर संख्या पर निर्धारित होता है, भाई कितने ओवर खेलने हैं। एक ओवर में छह गेंदें फेंकी जाती हैं। अंतरराष्ट्रीय स्तर पर क्रिकेट के तीन रूप प्रचलित हैं। टेस्ट मैच जो पाँच दिन तक खेला जाता है, जो कभी-कभी तीन या चार दिन में भी समाप्त हो जाता है। एक दिवसीय मैच जिसमें दोनों टीमें अधिकतम 50-50 ओवर खेल सकती हैं और टी ट्वेंटी जिसमें 20-20 ओवर खेलने होते हैं। टेस्ट मैच में क्रिकेट खिलाड़ी की पोशाक सफ़ेद कमीज, सफ़ेद पतलून, ऊन के मोटे सफ़ेद मोजे मीन्स सॉक्स जुराबें और क्रिकेट के सफ़ेद बूट होते हैं शूज़। इन बूटों के नीचे कीलें लगी होती हैं जिससे घास के मैदान पर उनकी अच्छी पकड़ बनी रहे। बल्लेबाज के लिए केवल तकनीक और कला का जानना ही ज़रूरी नहीं है, बल्कि उसमें बड़े मैचों में खेलने की प्रवृत्ति भी होनी चाहिए। उसका स्वयं पर पूरा नियंत्रण होना चाहिए। घबराए बिना पूरे आत्मविश्वास के साथ खेलने का अभ्यास आवश्यक है, क्योंकि क्रिकेट परिश्रम, कौशल, सूझबूझ और दूरदर्शिता का खेल माना जाता है। टीम के कप्तान का काम बहुत ज़िम्मेदारी का होता है। उसे अपनी टीम के खिलाड़ियों को उचित समय पर प्रेरित और प्रोत्साहित करना चाहिए। फ्रैंक वारेल और सर गैरी सोबर्स महान कप्तानी के ऐसे उदाहरण हैं, जिन्होंने अपने समय में वेस्ट इंडीज के खिलाड़ियों को इस तरह ढाला और संगठित किया था कि वे दुनिया की किसी भी टीम को हरा सकते थे। हमारे भारतीय खिलाड़ियों में विजडन पुरस्कार विजेता कपिल देव को शताब्दी का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी घोषित करते हुए कहा गया, ऐसा सम्मान सौ वर्षों में एक बार प्राप्त होता है। सचिन तेंदुलकर ने क्रिकेट के इतिहास में इतने कीर्तिमान स्थापित किए हैं कि इस सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज के कीर्तिमानों पर संपूर्ण भारत को गर्व है। उनकी उपलब्धियों के कारण उन्हें भारत रत्न सम्मान दिया गया। क्रिकेट के खेल से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। यह हमको अनुशासन और टीम भावना सिखाता है। यह हमें विनम्रता भी सिखाता है, क्योंकि हो सकता है कि एक दिन आप बहुत सफल हों और दूसरे दिन आपका खेल बिल्कुल ही घटिया हो। क्रिकेट यह भी सिखाता है कि अपने प्रतिद्वंद्वी को कभी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। इसी को कहते हैं सही खेल भावना। क्रिकेट के मैदान में आपको जो सीख मिलती है, वह आगे चलकर जीवन में भी बहुत उपयोगी सिद्ध होती है। 2011 में भारतीय टीम एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय विश्व कप में और उससे पहले 2020 प्रतियोगिता में भी विश्व कप जीतने में कामयाब रही थी। इससे पहले भारतीय टीम ने उन्नीस में भी एक दिवसीय विश्व कप जीता था। अब तो भारत में लीग मैचों, आईपीएल का नया युग प्रारंभ हो चुका है, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी भी हिस्सा लेते हैं। इस नए युग में आप भी इस खेल का आनंद लेते रहें और खेलते रहें। ये स्टूडेंट्स, ये थी हमारे पाठ क्रिकेट का खेल की Reading. अब हम करेंगे इस पाठ के कठिन शब्द। नंबर वन, शताब्दी। Number two, ground. Number three, fielding. Number four, अंतरराष्ट्रीय। नंबर फाइव, ट्वेंटी। नंबर सिक्स, दूरदर्शिता।
नंबर सेवन, प्रोत्साहित। नंबर एट, सर्वश्रेष्ठ। नंबर नाइन, कीर्तिमान। नंबर टेन, प्रतिद्वंद्वी। ये स्टूडेंट्स, ये थे हमारे कठिन शब्द और अब हम करेंगे इस पाठ के शब्द अर्थ। चोटी, चोटी मीन्स श्रेष्ठ, शिखर। नेक्स्ट, संभव। संभव मीन्स जो हो सके। नेक्स्ट, साधारणतः। साधारणतः मीन्स आम तौर पर। नेक्स्ट, प्रवृत्ति। प्रवृत्ति मीन्स मन का किसी और झुकाव, आदत। नेक्स्ट, अभ्यास। अभ्यास मीन्स किसी काम को बार बार करना। नेक्स्ट, कौशल। कौशल मीन्स योग्यता। नेक्स्ट, दूरदर्शिता। दूरदर्शिता मीन्स दूर की बात सोचने का गुण। नेक्स्ट, प्रेरित। प्रेरित मीन्स प्रेरणा प्राप्त। नेक्स्ट, प्रोत्साहित। प्रोत्साहित मीन्स उत्साह बढ़ाना। नेक्स्ट, अनुशासन। अनुशासन मीन्स नियम पालन। नेक्स्ट, विनम्रता। विनम्रता मीन्स विनय, नरमी। नेक्स्ट, प्रतिद्वंद्वी। प्रतिद्वंद्वी मीन्स बराबरी का, लड़ने वाला। तो स्टूडेंट्स, ये थे हमारे पाठ 7 क्रिकेट का खेल के पाठ की बुक Reading, कठिन शब्द और शब्दार्थ। आप इसे एक बार फिर से रिवाइज कीजिएगा। Thank you.